हेलो गुड मॉर्निंग बच्चों। मैं Moni welcome to home study channel. देखिए, आज का वीडियो हम आपको लेकर आए exercise eight B. Eight A तो बना लिए हैं, एट बी भी वन टू फाइव आप बना लिए हैं। एट बी एक से लेकर तो पाँच तक तो आपको ये सब पूरा क्लियर हो गया था, ये सब पूरा बना हुआ है ना, एक से लेकर पाँच तक। तो आगे है एक से लेकर पाँच तक में ही किसी का यहाँ पे कमेंट्स बॉक्स में आया था कि दीदी क्वेश्चन नंबर थ्री बताइएगा। तीसरा का वो भी पूरा नहीं, तीसरा का एक तीसरा और एक चौथा। तो हम यहाँ पे आज आपको क्वेश्चन नंबर पहले थ्री बता दे रहे हैं। देखिए question number three, question number three में ये बोल रहा है, क्वेश्चन नंबर थ्री अभी जस्ट हम ऑनलाइन क्लास के लिए तो उसमें भी बताएँ क्वेश्चन नंबर थ्री, लेकिन हमको पता है वहाँ पे अच्छे से समझ में नहीं आया है। तो यहाँ पे चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री फिर से हम बता रहे हैं। थ्री में बोल रहा है, पहले थ्री में पहले जो वैल्यू दिया उसको पढ़िए। इफ़ पी बराबर माइनस टू, क्यू बराबर माइनस वन एंड आर बराबर three, find the value of. बोल रहा है कि अगर पी का वैल्यू माइनस टू है, क्यू का माइनस वन एंड आर बराबर थ्री दिया हुआ है, वैल्यू दिया हुआ है, तो क्वेश्चन नंबर थ्री बोल रहा है P minus Q minus R, तो यानी कि P minus Q minus R का आर बराबर क्या होगा। तो हम यहाँ पे देखिए बनाए हैं, ये हम बनाए हैं कि क्वेश्चन नंबर थ्री बनाए हैं, P minus Q minus R बराबर पी का वैल्यू कितना है माइनस टू, क्यू का माइनस वन और आर का थ्री। सबका वैल्यू को हम ये कर दिए, अंडरलाइन कर दिए हैं। अब वैल्यू पुट करेंगे हम। पी की कितना लिखे हैं माइनस टू है तो माइनस टू लिखे हैं, ब्रैकेट में हम इसलिए दिए हैं कि इसके पहले माइनस लगा हुआ है तो इसको माइनस ब्रैकेट में रखेंगे। अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे माइनस है तो यहाँ पे यहाँ पे जैसे यहाँ पे माइनस है तो यहाँ पे माइनस डाला हुआ है, तो फिर क्यू, यहाँ पे क्यू आया, क्यू का वैल्यू कितना माइनस वन, यहाँ पे माइनस वन लिखे हैं। यहाँ पे हम ब्रैकेट में इसलिए किए हैं बाबू कि एक माइनस ये है और एक माइनस इसके अंदर है, तो दोनों माइनस एक साथ नहीं रहेगा, इसलिए हम इसको ब्रैकेट में कर दिए हैं। अब आगे चलते हैं, यहाँ पे माइनस है, यहाँ पे यहाँ पे भी हम माइनस दिए हैं। आर, आर का वैल्यू कितना दिया हुआ है तीन, तो यहाँ पे तीन लिख दिए। अब इसको सो सिंपल बनाएंगे, ये ब्रैकेट जब हटाएंगे, ये तो पहला लाइन कंप्लीट हो गया, दूसरा लाइन में आते हैं, जब ब्रैकेट हटाएंगे तो माइनस टू ही रह जाएगा। आगे बढ़ते हैं, माइनस बाहर और माइनस ब्रैकेट के अंदर, तो माइनस माइनस, ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस होगा, ये जो कि हम यहाँ पे लिखे हैं प्लस वन। और अब आते हैं माइनस थ्री, माइनस थ्री लिख दिए हैं। चलिए चौथा लाइन में आते हैं, तीसरा लाइन में आते हैं। तीसरा लाइन में बोल रहा है कि अब इसको हम क्या करेंगे, तीसरा लाइन में जो दो साइन समान है, जो जो साइन समान यानी कि एक जैसा है, माइनस माइनस या प्लस प्लस, उसको हम क्या कर लेंगे जोड़ लेंगे। तो देखो एक यहाँ आपको माइनस दिख रहा है, एक यहाँ माइनस दिख रहा है, तो माइनस माइनस क्या होता है प्लस होता है, तो तीन और दो पाँच, यहाँ पे हम पाँच लिखे हैं। साइन किसका डाले हैं माइनस का डाले हैं, प्लस वन जैसा था वैसे उतार दिए हैं। और फिर आगे में लास्ट में फिर यह माइनस फाइव और प्लस वन बच गया है। तब ये नहीं कि ये आपका आंसर आ जाएगा, आंसर भी नहीं आएगा, अभी इसको हमको करना, जोड़ना घटाना भी बच रहा है। तो माइनस प्लस क्या होता है, ये माइनस और प्लस क्या होता है, माइनस प्लस माइनस। तो पाँच में से एक घटाएंगे कितना बचेगा, चार बचेगा। साइन किसका होगा, जिसमें से हम घटाते हैं साइन उसी का ही डालते हैं। तो हम किस में से घटाए हैं, पाँच में से घटाए हैं, तो पाँच के पहले साइन क्या है, माइनस है, इसलिए हम इसमें माइनस फोर, ये आपको आंसर आ गया। तो क्वेश्चन नंबर तीसरा का तीसरा समझ गए होंगे, ऑनलाइन क्लास में नहीं समझा था लेकिन इसमें समझ गया होगा। चलें चौथा में आते हैं हम। यहाँ पे चौथा में बोल रहा है पी, चौथा क्वेश्चन बोल रहा है पी के पावर थ्री प्लस क्यू के पावर थ्री प्लस आर के power three plus three P Q R. ये आपको क्वेश्चन दिख रहा है। सबका वैल्यू ऊपर पहले हम बता दिए, पहले तो वैल्यू दिया हुआ था ना, पी बराबर कितना वैल्यू था, माइनस टू, क्यू बराबर माइनस वन और आर बराबर थ्री, ये वैल्यू आपको दिया हुआ था। तो हम यहाँ पे वैल्यू सबको पुट करेंगे। सबसे पहले पहला लाइन में आते हैं, यहाँ पे पी के पावर थ्री है तो जो वैल्यू हम पी के पावर बैठाएंगे, पी का जो वैल्यू बैठाएंगे वो भी पावर में ही रहेगा, ये तो तीन तो रहेगा ना सिर के ऊपर। तो पी का वैल्यू कितना था, माइनस टू, तो माइनस टू को ब्रैकेट में रखे थे, माइनस टू के पावर थ्री, यहाँ पे पी के पावर थ्री तो माइनस टू के पावर भी थ्री हो जाएगा, प्लस है प्लस लिखें। उसके बाद क्यू के पावर थ्री है तो क्यू का वैल्यू कितना है, माइनस वन, तो प्लस और माइनस दोनों साइन एक जगह नहीं रखेंगे, इसलिए माइनस वन को हम किसमें रखे हैं, ब्रैकेट में रखे हैं। तो माइनस वन के पावर थ्री हो जाएगा, जो कि हम यहाँ पे लिखे माइनस वन के पावर थ्री, प्लस है प्लस डालेंगे, आर के पावर थ्री है तो आर का वैल्यू कितना डाला हुआ है, आर का वैल्यू कितना था बुक में है, आर का वैल्यू तीन है, हम यहाँ पे आर का पावर तीन है तो तीन के पावर भी तीन लिखें, प्लस है तो प्लस डालें, तीन गुने, यहाँ पे देखो ये जो है थ्री पी क्यू आर सब एक दूसरे में किसमें है, एक दूसरे के साथ किसमें है, सब एक दूसरे के साथ गुना में है। तो हम यहाँ पे जो भी वैल्यू पुट करेंगे एक दूसरे के साथ सबको किसमें रखेंगे, गुना में रखेंगे। तो यहाँ पे तीन गुने पी, पी का वैल्यू कितना था माइनस टू, तो यहाँ पे गुने माइनस टू लिखे हैं, फिर गुने क्यू के वैल्यू कितना था माइनस वन, माइनस वन लिखे हैं, गुने आर का वैल्यू कितना था तीन, यहाँ पे सब एक दूसरे के साथ गुना में रखें। चलिए दूसरा लाइन में, दूसरा लाइन में इसको हम तोड़ेंगे, कौन कितना बार जो पावर है उसको पहले हम तोड़ लेंगे पावर को। माइनस टू के पावर थ्री है तो माइनस टू कितने बार लिखाएगा, तीन बार लिखाएगा। माइनस टू गुने माइनस टू गुने माइनस टू लिख दिए यहाँ तक, प्लस है प्लस डालें यहाँ पे हम, इस माइनस वन को पूरे को हम किसमें रखेंगे, ब्रैकेट में रखेंगे, जो कि हम यहाँ से लेकर यहाँ तक ब्रैकेट में हम रखे हैं। माइनस वन कितने बार लिखाएगा, तीन बार, माइनस वन गुने माइनस वन गुने माइनस वन, प्लस है तो प्लस डाले हैं, तीन के पावर थ्री है तो तीन कितने बार लिखाएगा, देखिए यहाँ पे तो माइनस वन हो गया, तीन कितने बार लिखाएगा? तीन लिखाएगा तीन बार, तीन गुने तीन गुने तीन, और ये प्लस है तो यहाँ पे प्लस डाले हैं। अब इसको हमको पावर नहीं तोड़ना, इसको डायरेक्ट हम गुना कर देंगे। तो सबसे पहले हम साइन में गुना करेंगे। किसमें गुना करेंगे सबसे पहले? साइन में। तो देखो एक तरीका होता है कि इस प्लस इस माइनस में गुना करेंगे, जैसे इस प्लस इस माइनस में किए तो प्लस माइनस माइनस, अब यहाँ से करेंगे तो माइनस माइनस प्लस, तो मेरा साइन यहाँ पे क्या डलाएगा? प्लस का, जो कि हम डाले हैं ना प्लस का साइन। या तो फिर, या तो फिर ऐसे कर सकते हो, हम यहाँ पे बता रहे थे, या तो फिर इसको ऐसे कर सकते हो कि ये माइनस एक माइनस एक माइनस से दूसरा माइनस को हम काट दिए, यहाँ पे कोई साइन अब नहीं बचा, तो यहाँ पे क्या साइन बच गया? प्लस का बच गया, प्लस का डाल दिए हम यहाँ पे प्लस का डालें। अब इसको हम गुना कर देंगे तीन दूना छः और छः तिरी अठारह, जो कि हम यहाँ पे अठारह लिखे हैं। चलिए तीसरा लाइन में आते हैं। तीसरा लाइन में सबको हम ये सबको गुना करेंगे, ये सब जोड़, ये सब जो लिखा हुआ है सबको हम क्या करेंगे? गुना करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ भी हम साइन देखो दिख रहा है, उसी तरह हम साइन को काटेंगे। एक माइनस से दूसरा माइनस कैंसिल, एक माइनस बच गया, तो यानी कि जी ये बच गया तो यहाँ पे क्या लिखा जाएगा? माइनस लिखा जाएगा, तो यहाँ पे हम माइनस लिखे हैं। अब गुना करो अंक में, दो दूना चार, चार दूना आठ, माइनस का आठ हो गया यहाँ पे। अब आगे आते हैं यहाँ पे भी एक माइनस से दूसरा माइनस कैंसिल, यहाँ पे माइनस बच गया और पहले प्लस है तो प्लस माइनस, इस प्लस से इस माइनस में गुना करेंगे हम तो प्लस माइनस माइनस, यहाँ पे माइनस लिखे हैं, और वन में वन से गुना करेंगे तो क्या होगा? माइनस का वन यहाँ पे लिखे हैं। और अब आगे चलते हैं यहाँ पे तीन में, तो यहाँ पे देखो तो कोई साइन नहीं है, कोई साइन माइन, कोई साइन तीन के साथ कोई साइन दिख रहा है, कोई साइन नहीं है, तो यहाँ पे प्लस है तो प्लस सिर्फ उतार दिए हम। अब गुना करो तीन तिहाई नौ, नौ तिहाई सत्ताईस हम लिखे हैं, और प्लस का अठारह जैसा था वैसे हम उतार दिए हैं। अब आगे चौथा लाइन में चलते हैं। चौथा लाइन में इसको हम जोड़ें घटाएंगे, जो साइन एक जैसा है या तो प्लस का हो या तो माइनस का हो, उसको हम पहले जोड़ लेंगे। देखो तो यहाँ पे माइनस माइनस एक साथ दिख रहा है ना एक जैसा, तो माइनस माइनस क्या होता है? प्लस होता है, तो आठ और एक नौ, साइन किसका डालेंगे? माइनस का डाले हैं। अब यहाँ पे प्लस प्लस दोनों सत्ताईस प्लस है और प्लस अठारह है, इसको दोनों को जोड़ेंगे प्लस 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 क्या होता है? प्लस होता है, तो साइन किसका हम डालें? प्लस का डाले हैं। सत्ताईस और अठारह जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा? पैंतालीस, पैंतालीस यहाँ पे लिखे हैं प्लस का पैंतालीस। एक माइनस का नाइन और प्लस का नाइन, माइनस प्लस क्या होता है? माइनस प्लस माइनस, तो नौ में से तो पैंतालीस नहीं घटेगा, लेकिन पैंतालीस में से नौ घटेगा कितना बच जाएगा? छत्तीस। छत्तीस किसका बचेगा? प्लस का कि माइनस का? तो जो बड़ा रहता है साइन उसी का डालते हैं हम, तो बड़ा इसमें क्या है? पैंतालीस है, पैंतालीस साइन किसका है? प्लस का, तो प्लस का थर्टी सिक्स, ये आपका आंसर आया। तो क्वेश्चन नंबर फोर भी समझ गए होंगे। इस तरह आप क्वेश्चन कंप्लीट कर लीजिएगा तीसरा। <coughs> चलिए अब आगे आते हैं।
एक से लेकर पाँच तक तो हम होमवर्क दिए थे, पाँच तक दिए थे ना, पाँच तक कंप्लीट हो गया है। अब आते हैं छठा से, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स है, बोल रहा है सिक्स में write the constant term of, constant term बोलते हैं। कांस्टेंट टर्म जब हम ये, ये जब हम ये aligebraic एक्सप्रेशन स्टार्ट किए थे, ये लेसन, ये चैप्टर जब हम स्टार्ट किए थे तो उसमें समझाए थे कि कांस्टेंट किसको बोलते हैं और वेरिएबल किसको बोलते हैं। वेरिएबल बोले थे कि वेरिएबल उसको बोलेंगे, वेरिएबल बोलते हैं ए बी सी डी हो या तो फिर एक्स वाई हो या तो फिर यानी कि ए बी सी डी का कोई भी लेटर, ए बी सी डी का कोई भी लेटर को हम बोलते हैं वेरिएबल और कांस्टेंट बोलते हैं। वन टू का लेटर जो होता है, वन टू का कोई भी अंक एक से लेकर हंड्रेड, यानी कि एक कोई भी नंबर होता है, एक दो तीन चार पाँच छः कोई भी होता है, ये बोलते हैं कांस्टेंट। कोई भी मान लेते हैं, कोई भी हम अंक लिए हैं, five, five x comma three comma four y, ये मान लेते हैं हम एक क्वेश्चन लिए हैं, ठीक है। इसमें बोलेंगे, इसमें आपको कांस्टेंट ढूंढना है। क्या ढूंढना है? कांस्टेंट ढूंढना है। तो सबसे पहले हम कांस्टेंट ढूंढते हैं। अगर कोई भी अंक के साथ एक्स या वाई या जेड कुछ भी लग गया तो कांस्टेंट नहीं होता है, वो किसमें गिनती हो जाता है? वेरिएबल में हो जाता है। कांस्टेंट बोलेंगे उसके साथ वैसा नंबर जिसके साथ अल्फ़ाबेट यानी कि ए बी सी डी का कोई भी आ, कोई भी अक्षर लेटर, कोई भी लेटर ना जुटे, वैसा नंबर जिसके साथ ए बी सी डी का कोई भी लेटर नहीं जुटे उसको बोलते हैं कांस्टेंट टर्म। इसमें से five x comma three comma four y में से कांस्टेंट कौन हो जाएगा? कौन वैसा, कौन वैसा अंक है कि जिसके साथ A B C D X Y Z कुछ भी नहीं जुटा है? तो इसमें हमको तीन दिख रहा है, तीन के साथ कोई भी नहीं जुटा है तो ये क्या हो जाएगा? तीन, ये तीन हो जाएगा कांस्टेंट। कांस्टेंट इसी को बोलते हैं। तो यहाँ पे फिर से हम छठा को फिर से बता रहे हैं, बोल रहा है राइट द कांस्टेंट टर्म. तो ये आपको एक से लेकर चार तक क्वेश्चन दिया हुआ है, इसमें से आपको सिर्फ और सिर्फ कांस्टेंट ढूंढना है। तो एज फॉर एग्जाम्पल हम ऐसा क्वेश्चन एक लिए हैं एग्जाम्पल से ही। तो यहाँ पे देखिए हम यहाँ पे एग्जाम्पल से लिए हैं, यहाँ पे बोल रहा है, यहाँ पे भी कांस्टेंट टर्म ही ढूंढना है। एज फॉर एग्जाम्पल हम लिए हैं, यहाँ पे क्या बोल ढूंढना है? कांस्टेंट टर्म ही ढूंढना है। तो थ्री एक्स प्लस फाइव, ये मान लेते हैं मेरा पहला एग्जाम्पल है। थ्री एक्स प्लस फाइव में कांस्टेंट कौन हो जाएगा? हम यहाँ पे आपको शो किए हैं, आपका क्वेश्चन से नहीं बनाकर हम एक अलग क्वेश्चन लिए हैं। यहाँ पे थ्री एक्स प्लस फाइव में से कांस्टेंट कौन हो जाएगा? फाइव हो जाएगा। हम अभी बताएं कि कांस्टेंट उसको बोलते हैं जिसके साथ ए बी सी डी का कोई भी लेटर नहीं जुटा हो, उसको बोलते हैं कांस्टेंट, सिर्फ और सिर्फ वो नंबर हो।
एक दो तीन का अक्षर हो उसको बोलते हैं हम कांस्टेंट। इसमें सिर्फ और सिर्फ पाँच है, ये कांस्टेंट हो गया। आगे आते हैं एग्जाम्पल नंबर टू एक लिए हैं, इसमें question x square plus y square minus four by five, write constant term. इसमें भी हमको कांस्टेंट टर्म लिखना है। तो देखते हैं एक्स स्क्वायर ही हो गया, ये भी कांस्टेंट नहीं होगा, प्लस वाई स्क्वायर ये भी कांस्टेंट नहीं होगा। दीदी बताई थी कि वैसा टर्म लेना, वैसा अंक लेना जिसके साथ ए बी सी डी का कोई भी लेटर नहीं जुटा हुआ है। आगे देखते हैं माइनस फोर बाई फाइव, इसके साथ कोई भी लेटर नहीं जुटा हुआ ना ए बी सी डी का। ये माइनस का हम यहाँ पे सिर्फ फोर बाई फाइव नहीं लिखेंगे क्योंकि इसके साथ क्या है माइनस है, तो ये माइनस का फोर बाई फाइव पूरा लिखेंगे, ये मेरा कांस्टेंट हो गया। इसके साथ ए बी सी डी का कोई लेटर जुटा हुआ है तो नहीं जुटा हुआ है। इस तरह आप क्वेश्चन नंबर सिक्स बना, बना लेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स समझ में आ गया आपको। क्वेश्चन नंबर सिक्स में एक से लेकर चार तक में बस इसी तरह कांस्टेंट टर्म ढूंढना है। उम्मीद करते हैं बन जाएगा क्वेश्चन नंबर छठा। चलिए नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर सातवां। सातवां में बोल रहा है, सातवां में बोल रहा है identify the monomials comma binomials and trinomials in the following. बोल रहा है कि जो ये आपका क्वेश्चन है एक से लेकर नौ तक, इसमें से आपको मोनोमियल कौन है, बाइनोमियल कौन है, ट्राइनोमियल कौन है। हम आपको जब ये चैप्टर स्टार्ट कर रहे थे तो मोनोमियल किसको बोलते हैं, बाइनोमियल किसको बोलते हैं, ट्राइनोमियल किसको बोलते हैं। मोनोमियल वैसा टर्म, वैसा मोनोमियल वैसा नंबर को बोलते हैं जिसमें सिर्फ और सिर्फ एक ही नंबर, एक ही टर्म आता है, उसको बोलते हैं मोनोमियल। जिसमें only one numbers of monomials बोलते हैं। <coughs> बोलो, बोला मोनोमियल किसको बोलते हैं, वैसा टर्म जिसमें ओनली वन टर्म आया है, वैसा यानी कि वैसा क्वेश्चन जिसमें एक टर्म आता है उसको बोलते हैं मोनोमियल। तो एक टर्म कहने का मतलब सिर्फ अगर हम एक्स लिए हैं तो सिर्फ X Y Z, X Y Z यानी कि इसके साथ प्लस या माइनस कुछ करके इसके आगे कुछ नहीं जुटा हो, यानी कि वैसा लेटर जिसके साथ हमको प्लस या माइनस कर कर आगे कुछ नहीं जुटा हो उसको बोलते हैं ओनली वन टर्म्स। तो यहाँ पे सेवन में मोनोमियल किसको बोलते हैं, वैसा टर्म जिसमें एक, वैसा बोलो वैसा क्वेश्चन जिसमें ओनली वन टर्म्स हो उसको बोलते हैं मोनोमियल। बाइनोमियल वैसा क्वेश्चन जिसमें दो टर्म हो उसको बोलते हैं बाइनोमियल, और वैसा क्वेश्चन जिसमें तीन टर्म हो, वैसा एक्सप्रेशन जिसमें तीन टर्म हो उसको बोलते हैं ट्राइनोमियल। तो हम यहाँ पे मोनोमियल, बाइनोमियल, ट्राइनोमियल पहला क्लास में भी समझाए थे और आज फिर समझाएं। मोनोमियल वैसा एक्सप्रेशन को बोलते हैं जिसमें वन टर्म आता है उसको बोलते हैं मोनोमियल। बाइनोमियल जिसमें दो टर्म आता है उसको बोलते हैं बाइनोमियल, और ट्राइनोमियल जिसमें तीन टर्म आता है उसको बोलते हैं ट्राइनोमियल। एज फॉर एग्जाम्पल मोनोमियल हम शो कर रहे हैं। मोनोमियल जिसमें वन टर्म आता है, एक्स या तो फिर एक्स वाई जेड कॉमा है, ये मत समझना कि एक ही कॉमा है, या तो फिर कॉमा फाइव प्लस इसके साथ कुछ नहीं जुटा हुआ, ये तो कॉमा है, ये अलग है, ये अलग ये अलग है। और बाइनोमियल, बाइनोमियल किसको बोलते हैं? बाइनोमियल बोलते हैं जैसे एक्स प्लस वाई हो गया, comma three x plus two हो गया, इसको बोलते हैं बाइनोमियल। और ट्राइनोमियल, ट्राइनोमियल बोलेंगे जैसे x plus y plus z comma x square y plus three x y minus two, इसको बोलते हैं ट्राइनोमियल। तो जिसमें यानी कि जिसके वैसा एक्सप्रेशन जिसके साथ ए, एक जिसके साथ प्लस माइनस ना जुटा हो, सिर्फ और सिर्फ एक टर्म हो, उसको बोलते हैं मोनोमियल। और वैसा एक्सप्रेशन जिसके साथ दो टर्म हो, जो दो टर्म से मिलकर बनाओ, जैसे एक्स प्लस वाई या तो two x square plus y, उसको बोलते हैं बाइनोमियल। और ट्राइनोमियल वैसा एक्सप्रेशन जो तीन टर्म से बना है या तो फिर उसके साथ प्लस माइनस करके तीन टर्म जुटा उसको बोलते हैं ट्राइनोमियल। तीन टर्म कहने का मतलब एक टर्म हो गया, दो टर्म हो गया, ये तीसरा टर्म हो गया ना। यहाँ पे कॉमा एक टर्म हो गया, दो टर्म हो गया, तीन टर्म हो गया। मोनोमियल में एक टर्म ही है, ये भी एक ही टर्म है, ये भी एक ही टर्म है। बाइनोमियल में ये दो, ये हो गया दो, ये दोनों हो गया दो, हो गया ना दो दो, इसको बोलते हैं बाइनोमियल। एज फॉर एग्जाम्पल में हम सेवन को समझाए हैं, यहाँ पे देखिए सेवन को समझाए, एग्जाम्पल लिए हैं। जैसे यहाँ पे माइनस सेवन लिए तो माइनस सेवन क्या हो जाएगा, मोनोमियल हो जाएगा। यहाँ पे दूसरा में सिक्स ए क्यू बी लिए तो ये क्या हो जाएगा, सिक्स ए क्यू बी क्या है, ऐसा नहीं कि इसमें ए भी है बी भी है तो ये ट्राइनोमियल हो जाएगा, ऐसा नहीं। सिक्स ए क्यू बी इसके साथ आगे प्लस या माइनस करके कुछ नहीं ना जुटा है तो ये भी क्या हो जाएगा, मोनो मोनोमियल ही होगा। अब यहाँ पे आते हैं एक्स प्लस फाइव जो ये लिए हैं, एक्स प्लस फाइव हम बोले प्लस माइनस के साथ आगे कर कर जुड़ता हो उस टर्म को बोलते हैं बाइनोमियल। तो इसमें कितना टर्म हो गया, एक एक्स हो गया, दूसरा प्लस फाइव हो गया, तो इसमें दो टर्म हो गया, इसलिए इसको बोलेंगे बाइनोमियल। और ट्राइनोमियल एक हो गया four x square y z, दूसरा हो गया प्लस नाइन और तीसरा हो गया माइनस फाइव एक्स क्यू, ये तीन टर्म से बना है इसलिए बोलेंगे इसको ट्राइनोमियल। तो ये उम्मीद करते हैं कि क्वेश्चन नंबर सेवन एक से लेकर नौ तक आपको बन जाएगा। अब समझा दिए तो अब बन जाएगा क्वेश्चन नंबर सेवन। चले अब आते हैं क्वेश्चन नंबर एट में। एट में हम आपको क्वेश्चन नंबर एट नहीं बताएंगे, बस एक एक बात समझा दे रहे हैं। यहाँ पे बोल रहा है क्वेश्चन नंबर एट बस बोल रहा है write all the terms of the algebraic expression. बोल रहा है कि वैसा टर्म्स वैसा टर्म को बताइए, शो कीजिए जो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन में हो। तो अलजेब्रा में बाबू जहाँ पे अलजेब्रा के नियम है, जहाँ पे कॉमा रहता है वहाँ पे प्लस होता है, माइनस वाला हम शो करते हैं, किसी किसी क्वेश्चन में माइनस वाला इंडिकेट करते हैं कि हाँ यहाँ पे माइनस है, लेकिन जहाँ पे प्लस रहता है वहाँ पे हम कॉमा भी डाल देते हैं। सिंप्लीफाई वगैरह में आगे मिलेगा आपको कि ऐड करने के लिए बोलेगा, लेकिन वहाँ पे ऐड का साइन आपको नहीं रहेगा, सिर्फ कॉमा से शो करेगा कि two x comma three y comma two comma five x square, ऐसे करके कॉमा से आपको शो करेगा। तो जहाँ पे कॉमा रहेगा वहाँ पे क्या रहेगा, प्लस रहेगा। तो ये जो पहला और दूसरा आपको क्वेश्चन दिख रहा है ना, इसमें आपको ये कर देना है कि जहाँ पे सिर्फ और सिर्फ प्लस दिख रहा है, अंक या साइन में कोई चेंजिंग नहीं करना है, कुछ नहीं करना है, जो जैसा अंक है जो पावर वो रहने देना है, बस आपको कॉमा वहाँ पे बैठाना है जहाँ पे प्लस है। तो एक क्वेश्चन इसमें से हम बनाते रहे, एज फॉर एग्जाम्पल पहला हम बना रहे हैं, ठीक है। पहला में है फोर एक्स के power five minus six y के पावर फोर। हम बोलें कि जहाँ पे प्लस है वहाँ पे हम क्या बैठाएंगे, कॉमा डाल देंगे, सेवन एक्स स्क्वायर वाई और माइनस का नाइन। जहाँ पे सिर्फ और सिर्फ प्लस रहेगा हम वहाँ पे कॉमा बैठाएंगे और जो जैसे रहेगा वैसे हम उतार देंगे। ये मेरा हो गया आंसर। इस तरह आप क्वेश्चन नंबर दूसरा बना लेंगे आठवां का। एक तो हम बना दिए, दूसरा आप खुद से बना लेंगे। जहाँ पे प्लस रहेगा बस वहाँ पे कॉमा बैठाना है और जो जैसा है वैसे हम उसको उतार देंगे। तो क्वेश्चन नंबर आठ बन जाएगा। चलें आते हैं नौ में। नौ में बोल रहा है, नौ बोल रहा है identify the like term in the following. इसमें बोल रहा है कि आइडेंटिफाई कीजिए, इसको क्लियर कीजिए। किस क्या क्लियर करना है, लाइक टर्म को क्लियर करना है, लाइक टर्म को बताना है कि इसमें कौन कौन पहला दूसरा तीसरा चौथा में कौन कौन लाइक टर्म है। तो हम यहाँ पे एज फॉर एग्जाम्पल में क्वेश्चन नंबर नाइन को समझा रहे हैं आपको। हम एग्जाम्पल समझा दिए हैं, एग्जाम्पल समझ में आ जाएगा तो नाइन क्वेश्चन बन जाएगा। एग्जाम्पल पहला बोल रहा है six x square y plus five x y square minus eight x y minus seven y x square. यहाँ पे बोल रहा है कि इसमें से इसमें से हमको ये बताना है कि लाइक टर्म कौन कौन है। अब ये एक बात एक समझ लीजिए, लाइक टर्म किसको बोलते हैं? लाइक टर्म वैसे टर्म को बोलते हैं जो एक समान हो। लाइक कहने का मतलब क्या आपको हो रहा है, लाइक मतलब एक समान हो। अगर एक्स है, सिक्स एक्स है तो दूसरा भी सिक्स एक्स ही होना चाहिए, ऐसा नहीं हो अगर सिक्स एक्स है तो कोई और दूसरा टर्म हम लेंगे वो भी उसके साथ भी क्या जुटा हुआ हो, उसके साथ भी एक्स हो, ना कि नंबर चेंज हो सकता है लेकिन जो ए बी सी डी का लेटर है, जो वेरिएबल है वो चेंज नहीं होगा। अगर मान लेते हैं कोई टू एक्स है तो दूसरा हम थ्री वाई नहीं लेंगे, ये मेरा लाइक नहीं होगा, ये क्या हो जाएगा, अनलाइक हो जाएगा। दूसरा टू एक्स के साथ हम क्या लेंगे, सिक्स एक्स हो सकता है, फोर एक्स हो सकता है, लेकिन इसके साथ वाई नहीं हो सकता है। क्या देखो तो नंबर चेंज है ना सब में, लेकिन नंबर चेंज है लेकिन जो इसमें भी एक्स है इसमें भी एक्स है। इसी तरह हम बोल रहे हैं यहाँ भी कि आप में अगर हम इसमें से वेरिएबल, सॉरी वेरिएबल बोल रहे हैं, इसमें से लाइक टर्म हमको चुनना है तो देखो तो यहाँ पे सिक्स एक्स स्क्वायर वाई, एक्स स्क्वायर वाई और कहीं पे है, एक्स स्क्वायर वाई ना कि एक्स वाई स्क्वायर, नहीं एक्स स्क्वायर देखो जैसे कि एक्स स्क्वायर वाई सेम है या तो फिर वाई एक्स स्क्वायर सेम है, दोनों सेम है। या तो कान इधर से पकड़िए या तो इधर दाहिने साइड से पकड़िए या तो बाएं साइड से पकड़िए, दोनों तरफ से ही कान ही पकड़ाएगा, कुछ और तो नहीं पकड़ा रहा है। वही बोल रहे हैं एक्स स्क्वायर वाई या तो फिर वाई एक्स स्क्वायर, दोनों सेम है। इसी तरह यहाँ पे भी आपको बनाना है नाइन में भी। देखो तो यहाँ पे सिक्स एक्स स्क्वायर वाई है और एक्स स्क्वायर वाई या तो फिर वाई एक्स स्क्वायर है कहीं पे, एक्स स्क्वायर वाई या तो फिर वाई एक्स स्क्वायर हमको एक यहाँ पे दिख गया, माइनस का सेवन वाई एक्स स्क्वायर, ये दोनों देखो तो सेम दिख रहा है ना। अभी जस्ट हम बताएं तो ये दोनों मेरा क्या हो जाएगा, लाइक टर्म हो जाएगा, six x square y comma minus का सेवन वाई एक्स स्क्वायर, ये दोनों लाइक टर्म हो जाएगा। एक और लाइक टर्म लिए हैं, जैसे यहाँ पे three y square comma minus five y square comma eighty y square, ये सब के पहले कॉमा है बाबू, एटी अस्सी वाई स्क्वायर। देखो तो y square y square y square y square, सब में वाई वाई स्क्वायर है ना, तो ये सब क्या हो जाएगा, ये पूरा का पूरा लाइक टर्म हो जाएगा। तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर नाइन आप बना लेंगे एक से लेकर चार तक। और जो जैसे आज हम सिक्स क्लास का जूम ऐप से मीटिंग स्टार्ट किए थे, जूम ऐप से पढ़ाए थे, उसमें तो नहीं समझ में आता इतना क्लियर रूप से, तो जो जो आज नया बच्चे मतलब कि आज नया आज मेरा यूट्यूब को ये कीजिएगा, नया देखिएगा यूट्यूब पे चैनल, तो आप एक्सरसाइज एट बी बना लीजिएगा। एट बी बनाने के बाद आप पूरा मेरा कंप्लीट कीजिएगा, एक कॉपी अलग होना चाहिए। और चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे, ताकि चैनल सब्सक्राइब करेंगे तो नेक्स्ट वीडियो जो हम डालेंगे आगे एक्सरसाइज एट सी, उसमें से आपके पास चला जाएगा। ये जो कोई ज़रूरी नहीं है कि मेरा व्हाट्सअप से भेजा जाएगा तभी आएगा। अगर आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को तो आपका स्कूल में नंबर नहीं भी दिया हुआ रहेगा तो आपके पास मेरा वीडियो, मेरा चैनल आपके पास चला जाएगा। जो अब, अब अगर आप सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा तो, और नहीं कीजिएगा तो नहीं जाएगा बाबू। इसीलिए जो जो भी आज नया देखे हैं, नया ढूंढे हैं कि आपका चैनल बना है, नया देखे हैं, तो उसको आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और अच्छा लगेगा तो कमेंट्स बॉक्स में जवाब दीजिएगा, दीदी बहुत अच्छा था, या तो फिर अगर हमको पढ़ाने में कोई प्रॉब्लम या तो फिर आपको समझने में कोई प्रॉब्लम है तो वो भी बोलिएगा कि दीदी और अच्छे से पढ़ाइए, या तो फिर हमको समझ में नहीं आ रहा है, या तो जो कुछ भी आपको क्वेश्चन पूछने के लिए रहेगा आप कमेंट्स बॉक्स में बोलिएगा, कमेंट्स बॉक्स में भेजिएगा, हम उसका आंसर आपको नेक्स्ट वीडियो जब भेजेंगे तो उसका आंसर हम आपको देंगे। समझ में आया कुछ? तो आप पढ़िए, जब पढ़ा, जब हम पढ़ा रहे हैं तो आप क्यों नहीं पढ़िएगा, हम पढ़ा रहे हैं तो आप भी पढ़िए।
आपका ऐसा नहीं बाबू कि फ़ी नहीं लगेगा, फ़ी लग रहा है तो पढ़ने में फिर क्या दिक्कत है? जब फ़ी लग रहा है तो पढ़िए। और जब स्कूल आपको खुलेगी तो ऐसा नहीं कि जहाँ तक हम आपको छोड़ दिए वहीं से चैप्टर स्टार्ट करेंगे, नहीं, आपको चैप्टर शुरू से स्टार्ट होगा लेकिन फास्ट चला जाएगा। क्या फास्ट चला जाएगा? क्योंकि सिलेबस हमको कंप्लीट करने के लिए रहेगा हाफ अर्ली तक, इसलिए हम फास्ट चलेंगे, आपको समझ में आएगा। ऐसे यूट्यूब से पढ़े हुए रहेंगे तो आपको समझ में आएगा कि हाँ यहाँ पे ऐसे ऐसे बनेगा, जल्दी जल्दी हम भी आगे बढ़ेंगे, आपको भी समझ में आएगा। और जब नहीं पढ़िएगा तो क्या रहेगा, बीच में अटक अटक जाइएगा, हमको ये नहीं समझ में आ रहा है, ये नहीं समझ में आ रहा है। इसीलिए जिसको नहीं पता है कि दीदी यूट्यूब पे डाल रही है, नहीं पता है तो उसको आप बोलिए, फ़ोन करके बोलिए, तो जैसे भी हो सकता है आप उसको बोलिए। यहाँ पे हम आज देखें ये पे बस ये में छठा में तो लग रहा है कि फिफ्टी नाइन ही बच्चा ऐड हुआ था, तो फिफ्टी नाइन एक सेक्शन में रहता है, यहाँ पे सेक्शन पाँच है, सेक्शन पाँच है तो कम से कम इसमें छः सौ सात सौ बच्चा होगा, तो कम से कम इतना बच्चा छः सौ सात सौ नहीं तो पाँच सौ तो होगा ना, पाँच सौ बच्चा को यहाँ पे हमको सब्सक्राइब होना चाहिए। समझ में आया सबको? तो सारे लोग को बोल दो पढ़ने के लिए, यहाँ पे हम सब्सक्राइबर चेक करेंगे कितने लोग बढ़ गए हैं आज से। तो ठीक है, आज का बस इतना ही, ठीक है, फिर अगले वीडियो में हम मिलेंगे। Have a nice day, thanks.